मलयालम इंडस्ट्री की all time blockbuster movie Manjummel Boys अब हो चुकी है रिलीज ओटीटी प्लेटफॉर्म पर। अब हिंदी ऑडियंस भी इस मूवी का मजा उठा सकती है। तो भाई चलिए इस वीडियो में बात करते हैं कि ये मूवी कौन से ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई है और इसकी कहानी क्या है।
Please subscribe to our channel.
So hello and welcome guys, मैं हूं कोमल और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं manjummel boys movie के बारे में। तो भाई manjummel boys एक ऐसी कहानी है जहां पर कुछ लड़के दिखाए जाते हैं और उनके ग्रुप का जो नाम होता है उसका नाम होता है manjummel boys और उन्हीं पर यह कहानी बेस्ड है। भाई वो प्लान करते हैं कहीं पर बाहर घूमने जाने का और वो पहुंच जाते हैं गुना केव में। अब वो उनका जो एक फ्रेंड होता है वो वहां पर फंस जाता है। तो ये कहानी उसी के ऊपर बेस्ड है कि वो अपने उस फ्रेंड को उस गुफा से निकाल पाते हैं या फिर नहीं निकाल पाते। अगर वो उसको निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे? अगर आप इन सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो आप अभी जाकर इस मूवी को देख सकते हैं ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, यानी कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर आप अब इस मूवी का मजा उठा सकते हैं और वो भी हिंदी लैंग्वेज में। अब ये मूवी आपको हिंदी लैंग्वेज में मिल जाएगी देखने के लिए। तो चलिए बात करते हैं इस मूवी के बारे में। इसमें जो लड़के दिखाए जाते हैं, जो ग्रुप है, जिस ग्रुप का नाम है manjummel boys, जिनके ऊपर ये कहानी बेस्ड है, वो अपनी लाइफ में फुल मजे कर रहे होते हैं, अपनी लाइफ को फुल चिल काट रहे होते हैं अपनी लाइफ में। वो सिर्फ उनको सिर्फ एक ही बात पता होती है कि उन्हें अपनी लाइफ में सिर्फ इंजॉय, इंजॉय और सिर्फ इंजॉय करना है। उनको किसी भी चीज की कोई भी फिक्र नहीं होती है। वो ऐसे ही बाहर घूमने के लिए निकल जाते हैं और एक दिन पहुंच जाते हैं गुना केव में। उनका जो फ्रेंड होता है, एक फ्रेंड उसमें से वो फंस जाता है गुना केव में। अब उसकी यादें दिखाई गई हैं कि कैसे वो अपने फ्रेंड को याद कर रहे होते हैं, उनके बचपन की यादें भी दिखाई जाती हैं। लेकिन यार जब आप उनकी दोस्ती को देखोगे ना वहां पर कि किस तरीके से इनकी दोस्ती को दिखाया गया है, किस इमोशन से दिखाया गया है, तो आपकी आंखें भी डेफिनेटली वहां पर नम हो जाएंगी। क्योंकि यार आपको लगेगा ही नहीं कि वो एक्टर्स हैं और वो रियल में एक्टिंग कर रहे हैं। आपको सिर्फ इतना लगेगा कि यार ये सब सच है, ये रियल में फ्रेंड है, जो इनकी यहाँ पर बॉन्डिंग दिखाई गई है वो भी पहले से है इनकी बॉन्डिंग। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है, वो सेट पे ही सब लोग मिलते हैं और वो रियल में अपनी बॉन्डिंग को इस तरीके से दिखाते हैं कि कोई ये फर्क जान ही नहीं पाता है।
इस मूवी की स्टार्टिंग होती है तो स्टार्टिंग के 20 से 25 मिनट इनकी दोस्ती दिखाई जाती है, लेकिन जब ये मूवी आगे बढ़ती है, जब ये गुना केव में पहुंचती है इनकी कहानी, तो वहां से ये स्टोरी अपनी एक अलग ही ऊंचाई पर पहुंच जाती है। जो यहाँ पर इस मूवी की पिच होती है यार, सच में वो डेफिनेटली बहुत अच्छी है। इस मूवी को जिस तरीके से दिखाया गया है, जिस सिंपल तरीके से दिखाया गया है, वो बहुत अच्छा है। यहाँ पर ये पूरी की पूरी मूवी बहुत सिंपल और थ्रिल है। अब अगर इस मूवी को देखोगे ना तो आपको लगेगा ही नहीं यार कि एक इतने कम बजट में मूवी बनाई गई है, लेकिन इसमें इतने अच्छे तरीके से अपने हर सीन को बिल्ड किया है, इतने अच्छे तरीके से उसको दिखाया है। सच में यार ये बड़ी ही अच्छी मूवी है जिसको बहुत सिंपल तरीके से और इतने कम बजट में इन्होंने बनाया है। अगर हम बात करें इसके सिनेमेटोग्राफर की, उसने भी यहाँ पर बहुत अच्छा काम किया है। उसकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम होगी, क्योंकि जिस तरीके से इसने गुना केव के अंदर के सीन्स को दिखाया गया है, एक एक जो फ्रेम है उसको, एक एक एंगल को बहुत अच्छे से उसने डिफाइन करके दिखाया है। वैसे ये हॉरर मूवी नहीं है, लेकिन उसने इसमें एक डरावनापन डाल दिया है, एक टच डाल दिया है उसने, जो देखने में बहुत ज्यादा मस्त लग रहा है। अगर हम इसके बैकग्राउंड म्यूजिक की बात करें तो वो भी यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने दिखाया है, बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने उसको भी बनाया है। अगर बात करें इसकी डबिंग की, क्योंकि इसको हिंदी में डब किया गया है, मलयालम इंडस्ट्री की मूवी है ये, तो इसकी डबिंग भी बहुत अच्छे तरीके से की गई है। यहाँ पर जो इसके गाने हैं उनको भी बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने बिल्ड किया है। लेकिन कुछ गानों में आपको लगेगा कि थोड़ा सा चेंज है, लेकिन जो इनका ओरिजिनल टच है उन्हीं के साथ ही इन्होंने उस गाने को डब किया है यहाँ पर। तो भाई इस मूवी में जब लास्ट का एक घंटा आता है ना, वो सच में बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट होता है इसका। आपका एक सेकंड भी मन नहीं करेगा मूवी छोड़ के जाने का। आप एक सेकंड के लिए भी अपनी नजरों को इधर से उधर नहीं कर पाओगे, क्योंकि जिस तरीके से दिखाया गया है लास्ट में वो अपने फ्रेंड को कैसे गुना केव से निकालते हैं, उन्होंने क्या प्लान बनाए होते हैं, तो वो सब लास्ट के एक घंटे में दिखाया जाता है। ये पूरी की पूरी मूवी रियल इंसिडेंट पर बेस्ड होती है। यहाँ पर दिखाया जाता है कि तेरह लोग यहाँ पर फंस जाते हैं, लेकिन वो आज तक कभी मिले ही नहीं है। यहाँ पर कमल सर जो हैं वो अपने गाने के एक शूट करते हैं, वो भी यहाँ पर दिखाया गया, और लास्ट में इनके रियल फोटोज भी हमें दिखाए जाते हैं। तो भाई अगर हम ओवरऑल इस मूवी की बात करें तो इसको बहुत अच्छे तरीके से दिखाया गया है। इसमें बाकी सब काम भी बहुत अच्छे और एक्टर्स की एक्टिंग का तो भाई जवाब ही नहीं है। उन्होंने सच में अपने करेक्टर्स को खुद जिया है।
उनकी जो दोस्ती है वहाँ पर हम रियल लाइफ में जो हमारे फ्रेंड्स देखते हैं, उनके साथ जो बॉन्डिंग देखते हैं, वही सेम बॉन्डिंग आपको इस मूवी में देखने को मिलने वाली है। तो अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो अभी आप जाके डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर इस मूवी को देखिए और इस मूवी का मजा उठाएं। सो थैंक यू गाइज, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को Subscribe जरूर कर लें और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये मूवी कैसी लगी। धन्यवाद।